एपिसोड की शुरुआत में हमें Shong Tang continent heavenly spiritual domain Dongxing kingdom के यहाँ दिखाया जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं डेमोनिक सेक्ट की यहाँ पे, जहाँ के Empress की यहाँ शादी होती है और यहाँ पे काफी सारे लोग आए होते हैं। वहीं पे हमें यहाँ के राजकुमार को दिखाया जाता है जिसका नाम लिंग शंग याओ होता है और इसका जो कल्टीवेशन लेवल होता है वो अर्थ किंग लेवल का होता है और यहाँ पे सभी लोग इसकी तारीफ कर रहे होते हैं कि कितना ज्यादा टैलेंटेड है। बेशक इसका लेवल Empress से कम हो पर फिर भी ये काफी ज्यादा ताकतवर है। Empress का जो लेवल है वो इमॉर्टल एम्परर रेल्म का है और वो काफी ज्यादा ताकतवर है। हमें फिर इन सब के रैंक सिस्टम के बारे में बताया जाता है कि कौन कितना किस रैंक के हिसाब से ताकतवर है। फिर ये दोनों यहाँ पे बात कर रहे होते हैं, पर फिर भी यहाँ पे शोंगटैंग काफी ज्यादा ताकतवर Ning Tian से, जो कि लूजर है जिससे Empress शादी कर रही है। पर मैं ये बिल्कुल भी समझ नहीं पा रहा कि आखिरकार Empress उस लूजर से क्यों शादी कर रही है जबकि वो काफी ज्यादा कमजोर है। पर यहाँ पे उसका साथी वो अपना मुंह से बंद करने के लिए कहता है क्योंकि उसके साथ कुछ भी हो सकता है अगर उसने Empress के हस्बैंड को यहाँ पे क्रिटिसाइज किया तो। वहीं पे हमें Empress के घर के यहाँ दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं Ning Tian को, जो कि सोच रहा होता है कि मुझे कभी नहीं लगा था कि मैं इस दुनिया में रिकार्नेट हो जाऊंगा और मेरे साथ ये सारी चीजें होगी। मैं करीब तीन साल से स्टार वॉरियर रैंक पे अटका हुआ हूँ और मैं किसी काम का नहीं हूँ, मैं एक लूजर हूँ और मुझे अब तक विश्वास नहीं हो रहा कि मैं यहाँ पे इस कंट्री की Empress से शादी कर रहा हूँ। तब यहाँ पे Empress आ जाती है जिसका नाम लू विंग क्विंग होता है, जो कि इसे कहती है अगर मैं सीधा कहूँ तो जो ये वेडिंग है वो सिर्फ एक दिखावा है। ये कहता है कि तुम्हारा मतलब क्या है? ये कहती है कि तुमने जैसा सुना ये शादी एक दिखावा है और उसके अलावा कुछ नहीं, और उसके पीछे का रीजन मैं तुम्हें नहीं बता सकती, और याद रखना अगर तुमने मेरे साथ कुछ भी गलत करने की कोशिश की तो मैं बिल्कुल भी तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। तो ये सोचता है कि क्या तुम मेरे साथ मजाक कर रहे हो, मेरी शादी भी एक झूठ है। पर तभी इसका शॉकिंग System activated हो जाता है और इसे देख के ये सोचता है कि फाइनली मैं अपनी लाइफ को पूरी तरह चेंज कर सकता हूँ। पर ये सोचता है कि आखिरकार ये सिस्टम इसे कुछ एक्सप्लेन क्यों नहीं करा। ये अपने सिस्टम से पूछता है पर इसका सिस्टम इसे कोई जवाब नहीं देता। तभी यहाँ पे Empress इसे कहती है क्या तुम मेरी बात सुन पा रहे हो? पर ये इसे कहता है कि अपना मुंह बंद करो, तुम्हें दिख नहीं रहा मैं यहाँ पे बिजी हूँ। तो यहाँ पे Empress गुस्सा हो जाती है और ये सोचता है कि इस वुमेन से पंगा लेना यानी कि मेरी मौत, अब मैं मरने वाला हूँ। पर तभी इसका सिस्टम इसे ऑरा सप्रेशन स्किल दे देता है जिसकी मदद से ये इसे हरा सकता है। और अब Ning Tian समझ चुका होता है कि अगर ये किसी के ऊपर चिल्लाए तो इसे और ज्यादा रिवॉर्ड मिलेंगे और ये और ज्यादा ताकतवर बनेगा। साथ ही साथ ये सोच रहा होता है कि अगर देखा जाए तो ये इसे काफी ज्यादा ताकतवर है और फिर भी ये इसके साथ फेक मैरिज करना चाहती है। इसका मतलब Ning Tian से इसे कुछ ना कुछ चाहिए और जब तक वो उसे हासिल नहीं हो जाता तब तक वो इसे नहीं मारेगी। इसी वजह से ये चीज का एडवांटेज उठाने का फैसला करता है ताकि इसे और ज्यादा रिवॉर्ड मिल सके। Ning Tian फिर इसे कहता है कि मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ, अगर मैं तुमसे ऐसे बात करूँ क्या तुम्हें ऐसे कोई प्रॉब्लम है क्या? और ये शॉक हो जाती है जिसकी मदद से इसे क्यूआई ब्लड पिल मिल जाता है और ये समझ जाता है कि अगर ये शॉक इसे देता ही रहे तो इसे काफी सारी चीजें मिलेंगी। ये फिर इसे कहता है कि हम हस्बैंड एंड वाइफ है, अगर हम कपल वाली चीजें करें तो तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। और इसकी ये बात सुन के ये और ज्यादा गुस्सा हो जाती है जिसकी मदद से यहाँ पे इसके जो लेवल है वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है और ये समझ जाता है कि इसके अब ट्रैश वाले दिन गए। पर तभी यहाँ पे Empress इसके ऊपर हमला कर देती है और कहती है कि मुझे बताओ कि आखिरकार तुम किस तरह से मरना चाहते हो।
इसे देख के ये समझ आता है ये काफी गुस्सा हो चुकी है और ये इसके साथ कुछ भी कर सकती है, तो इस वजह से ये अपना ऑरा सप्रेशन को चालू कर देता है, जिस वजह से Empress की जो ऑरा है वो यहाँ पे सप्रेस हो जाती है और वो कुछ भी नहीं कर पाती और वो अचानक से यहाँ पे बेहोश हो जाती है और ये मरते मरते बच जाता है। पर Ning Tian को पता होता है कि इसका असर सिर्फ तीन घंटे तक रहने वाला है, तो ये सोचता है कि यहाँ से भागना ही सही रहेगा, पर ये समझ आता है ये ज्यादा दूर तक भाग नहीं सकता, इस वजह से इसे लड़ने का फैसला करता है। Ning Tian सोचता है वो जितना ही दूर क्यों ना भाग ले, ये इसे पकड़ ही लेगी, तो यहाँ पे ये प्लेजर लेते हुए मरना चाहता है। इसके बाद ये इसे एक और बड़ा झटका देने का फैसला करता है और पर्दे गिरा देता है और लगभग तीन घंटे तक Ning Tian यहाँ पे इसे शॉक देते ही रहता है। फिर हमें तीन घंटे बाद दिखाया जाता है जहाँ पे ये Empress को कहता है कि जो हो चुका है वो अब हो चुका है और मुझे मारने में तुमने काफी ज्यादा देर कर दी है और मुझे पता है कि मैं तुम्हारे लिए अभी भी काफी ज्यादा यूजफुल हूँ। वहीं पे Empress सोच रही होती है कि मुझे खुद पर पेशेंस रखना पड़ेगा, मैं उसे हेवनली डेमोनिक मैनुअल मिलने से पहले नहीं मार सकती और अगर मैंने ऐसा किया तो मेरा जो सेक्ट है वो कभी भी खुद के पैरों पे खड़ा नहीं हो पाएगा। पर जाते जाते यहाँ पे Empress से कहती है कि इवनिंग से पहले पैलेस के यहाँ पे आ जाना, जहाँ पे हम दोनों की वेडिंग रखी गई है। ये फिर यहाँ से चली जाती है और Ning Tian यहाँ पे चैन की सांस लेता है। वो सोचता है कि कम से कम मैं उसकी यूजफुल तो हूँ, मैं पागल था कि मैंने उसे ऐसे ट्रीट किया। और तभी इसका सिस्टम इसे बताता है कि पूरी दुनिया को शौक करने की वजह से इसे करीब दस साल का कल्टीवेशन मिला है और इस वजह से इसका यहाँ पे ब्रेक थ्रू होने लग जाता है। फिर हमें एक घंटे बाद दिखा जाता है जहाँ पे हम देखते हैं यहाँ पे Ning Tian six star black warrior के रेल्म में पहुंच चुका होता है और ये देखिए ये कहता है कि अब चाहे जो हो जाए मैं वो यूजलेस नहीं रहा जो मैं पहले हुआ करता था, अब मैं हद से ज्यादा ताकतवर बन चुका हूँ और एक दिन मैं अपनी वाइफ को भी दिखा दूंगा कि आखिरकार मैं किस मिट्टी का बना हुआ हूँ और साथ ही साथ मैं एक दिन इस दुनिया को भी अपनी मुट्ठी में कर लूंगा। हमें फिर शाम को हेवनली डेमोनिक पैलेस के यहाँ दिखा जाता है जहाँ पे हम देखते हैं यहाँ Empress आ चुकी होती है और सभी लोग इन्हें देख के काफी ज्यादा शौक होती है क्योंकि ये काफी ज्यादा खूबसूरत होती है और साथ ही साथ ये ताकतवर भी होती है। और इसी को यहाँ पे लिंग शंग याओ देख रहा होता है। वो सोच रहा होता है कि Empress अपने रेपुटेशन के काबिल है पर वो एक लूजर से शादी कर रही है, यह हरगिज मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। तभी यहाँ पे एक पर्सन कहता है कि लगता है कि तुम्हें प्रिंसेस के ऊपर क्रश है और मेरे हिसाब से तो तुम ही सिर्फ प्रिंसेस के लायक हो, ना कि वो लूजर। इस पर्सन का नाम क्वांग शाओ होता है जिसका लिटरली मीनिंग होता है वाइल्ड बीस्ट यानी कि जंगली भेड़िया। क्वांग शाओ फिर इसे कहता है कि अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं बिल्कुल भी इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करता कि Empress एक लूजर से शादी कर रही है। तो ये कहता है कि आखिरकार मैं इतनी आसानी से उसके अफेयर में कैसे इंटरफेयर कर सकता हूँ, पर मैं उस लूजर का चेहरा जरूर से देखना चाहूंगा जिसने हिम्मत की Empress से शादी करने की। यहाँ पे फिर पुजारी कहते हैं कि यहाँ Empress आ चुकी है, अब हस्बैंड Ning Tian को बुलाने की बारी है और वो उसे आवाज लगाते हैं, पर Ning Tian बार बार बुलाने पे भी नहीं आता और वो आखिरी में आता है जो कि काफी ज्यादा लेट हो चुका होता है। यहाँ पे सभी लोगों से काफी भला बुरा कह रही होती है। तो Ning Tian यहाँ पे सबसे माफी मांगते हुए कहता है कि मुझे माफ कर दो, दरअसल ये पहली बार है कि मैं शादी कर रहा हूँ और इस चीज का मुझे बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं है। और इसकी ये बात सुन के सभी लोग काफी गुस्सा हो जाते हैं और लिंग शाओ याओ कहता है कि आखिरकार तुम इतने रिकलेस कैसे हो सकते हो, तुमने Empress को इतनी देर फालतू में इंतजार कराया और उसके बाद तुम इतने घटिया से एक्सक्यूज दे रहे हो। तो यहाँ पे Ning Tian इसे कहता है क्या तुम बीमार हो, आखिरकार तुम हमारे शादी के दिन हमारे ऊपर क्यों चिल्ला रहे हो, इसे और ज्यादा डिले मत करो वरना हम अपनी वेडिंग को एंजॉय नहीं कर पाएंगे। और इसका ये रिप्लाई सुन के सभी लोग शॉक हो जाते हैं, जिस वजह से यहाँ पे Ning टैंक को काफी सारे रिवॉर्ड मिलते हैं। और Ning Tian सोच रहा होता है कि सचमुच वेडिंग वेन्यू एक ह्यूज ट्रेजर जैसा है जहाँ पे काफी सारी चीजें आपको मिल सकती है जो कि मैंने सोची भी नहीं थी। वह लिंग शांग याओ सोच रहा होता है कि आखिरकार Empress ने इसे ही क्यों चुना, क्या वो मुझसे ज्यादा हैंडसम है? अगर ताकत का मामला हो तो मैं उसे चुटकियों में क्रश कर सकता हूँ। मैं डोंगशिंग का थर्ड प्रिंस हूँ, आखिरकार मैं इस चीटी जैसे हैंडीमैन से कैसे हार सकता हूँ। शंग याओ फिर Ning Tian को कहता है कि मैं Empress की इज्जत करता हूँ, इसी वजह से मैं उनकी इज्जत के लिए तुम्हें ड्यूल के लिए चैलेंज करता हूँ, क्या तुम इस चीज को एक्सेप्ट करते हो? यहाँ पे सभी लोग समझ जाते हैं कि अगर इसने चैलेंज को एक्सेप्ट किया तो ये तुरंत ही हार जाएगा, क्योंकि शंग याओ इसे काफी ज्यादा ताकतवर है। ये फिर इसे कहता है कि मैं तुम्हें बुली नहीं करूंगा, तुम एक लूजर हो और मुझे पता है, इसी वजह से मैं अपनी आधी ताकत का यूज करूंगा तुमसे लड़ते वक्त। क्या तुम एक मर्द की तरह इस चैलेंज को एक्सेप्ट करते हो? यहाँ पे सभी लोग समझ चुके होते अगर शांग याओ अपनी आधी ताकत का भी यूज करे तो Ning Tian को आसानी से हरा सकता है। पर यहाँ पे Ning Tian इसे कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हारे इस चैलेंज को एक्सेप्ट करता हूँ। दरअसल ये शांग याओ को सभी को शॉक करने के लिए यूज करना चाहता है जिससे इसे रिवॉर्ड मिलेंगे। शांग याओ फिर इसे कहता है कि तुम्हें पता है ना, अगर मैंने अपनी आधी भी ताकत यूज की तो तुम मारे जाओगे, चलो मैं भी तो देखूं कि आखिरकार तुम Empress के कितने लायक हो। Ning Tian फिर इसे कहता है कि तुम हमारे गेस्ट हो, तुम मेरे ऊपर पहले हमला कर सकते हो। पर शांग याओ इसे कहता है कि अगर मैंने तुम्हारे ऊपर पहले हमला किया तो हर कोई मेरे ऊपर हंसेगा, तो बेटर यही रहेगा कि तुम जैसा लूजर मेरे ऊपर पहले हमला करे। और Ning Tian इसी का इंतजार कर रहा था और वो यहाँ पे अपना मूव करने लग जाता है, पर यहाँ पे शांग याओ इसके ऊपर हंसने लग जाता है। वहीं पे हमें heavenly demonic sect great leader को दिखाया जाता है जो कि कह रहे होते हैं कि ये सेक्ट काफी सालों से स्टैब्लिश्ड है और अगर Empress ने इस कचड़े से शादी कर ली तो हमारा पूरा सेक्ट बर्बाद हो जाएगा। वहीं पे heavenly demonic sect second leader कह रहे होते हैं कि हैंडीमैन कितना ज्यादा बेवकूफ है, ये उनकी चाल में फंस गया। वहीं पे Ning Tian कहता है कि मेरी पाम स्किल इतनी ज्यादा बढ़िया नहीं है, पर ये तुम जैसे लोगों को कुचलने के लिए काफी है। तो ये कहता है कि तुम जितनी भी कोशिश कर लो पर तुम मुझे कभी भी नहीं हरा सकते। पर Ning Tian का हमला जैसे जैसे उसके पास आता जाता है उसका साइज बढ़ता रहता है और वो हेवनली डेमोनिक पाम बन जाता है, जो देख के ये लोग हैरान हो जाते हैं कि इसके पास हेवनली स्किल कैसी आ गई। ये लोग हैरान हो जाते हैं। साथ ही शांग याओ सोच रहा होता है कि ये तो एक वॉरियर रेल्म में आखिरकार इसने अर्थ लेवल की स्किल को कैसे मास्टर किया, पर चाहे जो हो जाए मुझे इस सील को हटाना पड़ेगा। पर काफी कोशिश करने के बावजूद ये उस सील को हटा नहीं पा रहा होता। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि आखिरकार ये सब हो क्या रहा है। तभी यहाँ पे Empress के वहां पे देखता है जहाँ पे वो अपनी पावर्स का यूज करके इसकी ताकत को सप्रेस कर रही होती है। और थोड़ी देर टिकने के बाद यहाँ पे शांग याओ हार जाता है और इसे देख के ये सब हैरान हो जाते हैं। और ये लोग ये भी सोच रहे होते हैं कि आखिरकार Ning Tian ने यहाँ पे डेमोनिक पाम स्किल कैसे सीखी। इन सबको इस चीज के ऊपर विश्वास नहीं आ रहा होता है। वहीं पे हम Empress को देखते हैं जो कि सोच रही होती है कि वो मेरे हेवनली डेमोनिक मैनुअल तक पहुंचने की चाबी है और उसे मैं हारने नहीं दे सकती, चाहे जो हो जाए आज मेरी वेडिंग पूरी होके रहेगी। और वही दूसरी ओर Ning Tian यहाँ पे काफी लोगों को शॉक कर चुका होता है, तो इसे काफी सारे रिवॉर्ड्स मिलते हैं और सबसे स्पेशल होता है चार्मिंग फिजिक। और जब ये इसे यूज करता है तो सभी लोग इसकी तरफ अट्रैक्ट होने लग जाते हैं, लड़कियां, मर्द, औरतें, बूढ़े सभी लोग इसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे होते हैं। वह Ning Tian सोच रहा होता है कि सभी लोग मुझसे अट्रैक्ट हो रहे हैं, पर आखिरकार उसने अब तक कुछ बोला क्यों नहीं? क्या मेरी चार्मिंग स्किल उसके ऊपर काम नहीं करती?
तभी यहाँ पे शंग याओ कहता है कि मैं डोंगशिंग किंगडम का प्रिंस हूँ, आखिरकार मैं तुम जैसे ट्रैश से कैसे हार सकता हूँ? तो निंगटैंग इसे कहता है कि हाँ मैं एक ट्रैश हूँ और मुझे मेरी जगह पता है। एक कल्टीवेटर के तौर पर मैं कभी भी ये नहीं सोचता कि मुझे जल्दी सक्सेस मिल जाए, पर वहीं पे अगर तुम लोगों को देखा जाए तो तुम लोग राजघराने से हो और तुम लोग काफी ज्यादा ताकतवर हो, पर फिर भी तुम उस चीज का यूज यहाँ पे अपनी कल्टीवेशन पे नहीं करते, तुम अपनी ताकतों का यूज दूसरों को बुली करने के लिए करते हो। अगर इस हिसाब से मैं ट्रैश हूँ तो हाँ इस चीज को मैं एक्सेप्ट करता हूँ, पर तुम सब मेरे सामने यूजलेस हो क्योंकि तुमने अब तक कल्टीवेशन की एक भी सीढ़ी नहीं चढ़ी है। ये लोग फिर कहते हैं कि तुम ये कहना चाहते हो कि हम होली सन्स और प्रिंसेस यहाँ पे यूजलेस है तुम्हारे सामने। ये कहता है कि हमारी दुनिया काफी ज्यादा बड़ी है और हम सब काफी ज्यादा छोटे, यहाँ पे अभी भी काफी सारे लोग होंगे जो कि हवा, पानी और सारी चीजों को अपने कंट्रोल में कर सकती है और वो हमसे कई गुना ताकतवर है। मुझे इस दुनिया में मेरी जगह पता है, पर तुम जैसे लोग जो कि काफी ज्यादा एरोगेंट होती है और अपने छोटे छोटे अचीवमेंट पे काफी ज्यादा खुश होते हैं और तुम अपने ओपिनियन के हिसाब से काफी ज्यादा जीनियस हो, पर अगर ताकतवर लोगों के हिसाब से देखा जाए तो तुम उनके सामने कीड़े के अलावा कुछ नहीं हो। तभी यहाँ पे डेमोनिक सेक्ट लीडर कहते हैं कि इसका मतलब क्या है कि अब तक हमने अपनी कल्टीवेशन की पहली सीढ़ी नहीं चढ़ी और हम यूजलेस है। वही सेकंड लीडर कहते हैं कि होली सन्स और प्रिंसेस को जीनियस की तरह ट्रीट किया जाता है, पर उस लड़के के कुछ शब्दों से यहाँ पे सभी लोग शौक में चले गए। आखिरकार ये है कौन? ये एक छोटा सा हैंडीमैन के अलावा है ही क्या और इसे कल्टीवेशन के बारे में पता ही क्या है? सेक्ट लीडर फिर से पूछते हैं कि निंग टैंग क्या तुम मुझे बता सकते हो कि ये पाम फॉर्म तुमने कहाँ सीखी? ये कहता है कि मैंने बुद्धा स्क्रप्चर पवेलियन के यहाँ पे ये सीखी है। तो ये कहता है क्या तुम मुझे बता सकते हो कि तुम्हें ये मास्टर करने में कितना टाइम लगा है? ये फिर यहाँ सोचने लग जाता है कि वो इन सबको नहीं बता सकता कि इस टेक्निक को सीखने में सिर्फ इसे एक मिनट लगा है। तो ये कहता है कि मुझे पूरा एक दिन लगा इसे सीखने में, और इसकी ये बात सुन के सभी लोग हैरान हो जाते हैं और ये सोचते हैं कि लगता है मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया है। सेक्ट लीडर फिर से कहते हैं कि तुम्हें पता भी है स्किल को सीखना कितना ज्यादा मुश्किल है, एक आम इंसान अगर अपनी पूरी जिंदगी भी दे दे तो वो स्किल को सीख नहीं पाएगा। इवन Empress को भी तीन दिन लगे थे इसे सीखने में। लगता है हमें अपने सेक्ट के लिए एकदम बढ़िया डिसिप्लिन मिल गया और तुम काफी ज्यादा टैलेंटेड हो और उसी के साथ तुम Empress को भी चैलेंज दे सकते हो। पर इसी के साथ यहाँ पे काफी सारे लोग शॉक हो चुके होते हैं इसका ये बयान सुन के, जिस वजह से इसके पास थाउजेंड्स ऑफ ईयर की कल्टीवेशन आ जाती है और ये देख के ये काफी खुश होता है। सेक्ट लीडर फिर कहते हैं कि फाइनली मैंने तुम्हें ढूंढ निकाला, ये छोटी मोटी चीजें है पर तुम्हें मेजर चीजों को यहाँ पे डिले नहीं करना चाहिए। जिसके बाद ये पुजारी को कहते हैं कि आखिरकार तुम कर क्या रहे हो, तुम्हें दिख नहीं रहा आज निंग टैंग जैसे एक महान इंसान की शादी है। जिसके बाद पुजारी इसका नाम अच्छे से लेते हैं और इन दोनों की शादी की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। वही एक आदमी कह रहा होता है कि ये दोनों कितनी ज्यादा सुंदर है, इन दोनों की जोड़ी तो लगता है हेवन से बन के आ रही है। तो निंग टैंग सोचता है कि कुछ देर पहले तुम सब मुझे ट्रैश बुला रहे थे और हमारी जोड़ी अब एकदम परफेक्ट है। ये फिर सोचता है कि मुझे लगता है कि जिस भी दुनिया में आप चले जाओ अगर आपके पास ताकत है तो हर कोई आपकी इज्जत करेगा। वहीं पे हम देखते हैं Empress को जो कि सोच रही होती है कि होपफुली सब कुछ ठीक जाएगा, जैसे कि डीमन स्टैचू ने कहा था अगर मैंने इससे शादी कर ली तो मुझे मैनुअल मिल जाएगा।
कहानी फिर कुछ समय पहले जाती है, जहाँ पे हमें हेवनली डेमोनिक सेक्ट के माउंटेन फॉरबिडन रीजन के यहाँ दिखाया जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं Empress को, जो कि यहाँ पे एक स्टैचू से बात करते हुए कह रही होती है कि अगर मैंने उस लूजर से शादी कर ली तो जैसे कि तुमने प्रॉमिस किया, तुम मुझे मैनुअल दे दोगे ना। दरअसल करीब आधे साल के बाद यहाँ पे पांच Empress और तीन लॉर्ड मिलके इनके सेक्ट के ऊपर हमला करने वाले हैं। इसी वजह से Empress को यहाँ पे गॉड रेल्म में पहुंचना है, इससे पहले वो इनके ऊपर हमला करे और वो उनसे लड़ पाए। पर अगर इसे गॉड रेल्म के रास्ते पे चलना है तो उसे सबसे पहले एक मैनुअल को ऑब्टेन करना पड़ेगा, जिसके बाद ये गॉड रेल्म वाले रास्ते पे चल पाएगी। पर मैनुअल को लेने के लिए इसे सबसे पहले गॉडली फिजिक्स वाले किसी इंसान से शादी करनी पड़ेगी और उसके साथ संबंध बनाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे Empress कहती कि बेशक वो एक लूजर हो जो कि कल्टीवेट भी ना कर पाए, पर फिर भी मैं उससे शादी करूंगी क्योंकि मैं अपने सेक्ट को कोलैप्स होने नहीं दे सकती। हम फिर प्रेजेंट में देखते हैं जहाँ पे इन दोनों की शादी कंप्लीट हो जाती है, पर वहीं पे हम उस पर्सन को देखते हैं जिसने यहाँ पे शांग याओ को Ning Tian के खिलाफ भड़काया था। वो यहाँ पे ये सोच रहा होता है कि इससे पहले और ज्यादा लेट हो जाए, मुझे अलायंस के लीडर को इस बारे में बताना पड़ेगा। हम फिर देखते हैं heavenly spiritual realm right out alliance के यहाँ पे, जहाँ पे हमें दिखाया जाता है एम्परर जेंग टियान को, जो कि एक इमॉर्टल एम्परर रेल्म में है और वो इस अलायंस के लीडर भी है। ये यहाँ अपने साथियों से बात कर रहे होते हैं, एल्डर शुंग ऑफ जैन में और एल्डर टियांग फैंग। और तभी उस आदमी का इसे कॉल आ जाता है जो कि बताता है कि लीडर काफी बड़ी चीज यहाँ पे हुई है। ये इसे कहता है कि तुम एक सेक्ट मास्टर हो, आखिरकार तुम इतने पैनिक क्यों कर रहे हो। ये कहता है कि हमें धोखा दिया गया है, जिस पर्सन से Empress शादी कर रही थी वो कोई पीस ऑफ ट्रैश नहीं है, वो एक जीनियस है। उसने सिर्फ अपने एक मूव से थर्ड प्रिंस को हरा दिया, वो काफी ज्यादा ताकतवर है और उसने अपने पाम स्किल को सिर्फ एक ही दिन में सीखा है। इसकी ये बात सुन के बाकी एल्डर्स कहते हैं कि सचमुच ये लेजेंडरी जीनियस है, इसका मुकाबला हम नहीं कर सकते। पर एम्परर कहते हैं कि हमें नियंगटंग के बारे में कुछ करना पड़ेगा इससे पहले कि देर हो जाए। हमें फिर शाम को Empress के बेडरूम के यहाँ दिखा जाता है, जहाँ पे यहाँ पे न्यांगटंग सोच रहा होता है कि सभी ने मेरे यहाँ पे गॉडली फिजिक्स के ऊपर रिएक्ट किया, पर उसने बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं किया। न्यांगटंग फिर अपने आप को कहता है कि उठ जाओ, तुम अचानक से उसके हस्बैंड बन गए, अगर मेरे पास सिस्टम नहीं होता तो पता नहीं मेरे साथ क्या होता, और किसे पता कि भविष्य में वो कभी मुझसे मिले भी या फिर नहीं। पर उससे पहले अगर मुझे इस दुनिया में अपने पांव जमाने हैं तो मुझे अपने आप को ताकतवर बनाना पड़ेगा। पर उससे पहले ये इसके साथ मजे लेना चाहता है, इसी वजह से ये अपनी चार्मिंग फिजिक्स को एक्टिवेट कर देता है और इसके साथ फ्लर्ट करने लग जाता है। पर Empress इसे कहती है कि तुम्हारी स्पेशल फिजिक्स के बारे में मुझे पता है, इससे तुम छोटी मोटी लड़कियों को हैंडल कर सकते हो, पर तुम मुझे हैंडल नहीं कर सकते। Empress फिर यहाँ पे बेड पे सोने के लिए जाने लग जाती है, पर वो इसे कहती है कि मुझे पता है तुम वो करना चाहती हो, पर मुझे नहीं लगता कि तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत है कि तुम मेरे साथ ये कर पाओ। ये इसे फिर कहता है कि तुम किसके बारे में बात कर रही हो। ये कहती कि तुम्हारे अलावा और यहाँ पे है ही कौन। तो Ning Tian कहता है कि ठीक है, आज मैं तुम्हें अपनी मर्दानगी साबित करके रहूंगा, और ये इसकी तरफ बढ़ने लग जाता है। पर अचानक से ये एक जगह रुक जाता है और ये इसे पूछता है कि आखिरकार तुमने मेरे साथ क्या किया। Empress इसे बताती कि मैंने तुम्हारे ऑरा को सप्रेस कर दिया और तुम पूरी रात वहीं पे खड़े रहने वाले हो। Ning Tian फिर से कहता है कि मुझे जाने दो, अगर हमें लड़ना ही है तो हम बेड पे लड़ सकते हैं असली स्वॉर्ड और गन से। पर काफी टाइम बीत जाने के बाद यहाँ पे Ning Tian सोचता है कि लगता है उसका ऐसा कोई भी इरादा नहीं है मुझे आज रिलीज करने का।
इसका मतलब हम दोनों का जो गैप है वो काफी ज्यादा बड़ा है और बेटर यही रहेगा कि मैं थोड़ी प्रैक्टिस कर लूँ, एक दिन मैं उसे दिखाई दूंगा कि उसका हस्बैंड इस दुनिया को अपनी मुट्ठी में कर सकता है। नियांग टेन फिर यहाँ पे अपनी स्किल को इंप्रूव करने लग जाता है और कल्टीवेट करने लग जाता है। इस एपिसोड की शुरुआत में हम निंग टैंग को देखते हैं जो कि कह रहा होता है कि मुझे क्या पता था कि Empress मुझे पूरी रात खड़े रखेगी, सचमुच वो काफी ज्यादा जिद्दी औरत है। इसके बाद ये सोचता है कि मैंने पूरी रात कल्टीवेशन की पर मैं फिर भी सिर्फ सेवन स्टार ब्लैक वॉरियर तक ही पहुंच पाया, मैं अभी इतना तेज नहीं हूँ। पर तभी इसका सिस्टम इसे बताता है कि यहाँ पे अबेंडेंट ऑरा को कल्टीवेट करने के लिए उसे एक जगह को चुनना चाहिए। तो ये कहता है कि मेरी मेमोरीज के हिसाब से मुझे पता है ये कौन सी जगह हो सकती है और ये प्राइमरी कल्टीवेशन ग्राउंड की यहाँ पे चले जाता है जहाँ पे इस जगह की पूरा ऑरा सोख रहा होता है। और यहाँ पे लोग कह रहे होते हैं कि ये तो Empress का हस्बैंड है, मैंने सुना था ये तो एक ट्रैश था, पर अचानक से इतना ज्यादा ऑरा क्यों सक कर रहा है। वही निंग टैंग सोच रहा होता है कि मुझे नहीं लगा था कि कल्टीवेशन ग्राउंड का जो हो रहा है वो इतना ज्यादा प्योर होगा और इतना ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। ये फिर सोचता है पर ये इतना तेज नहीं है कि इससे मैं लेवल अप कर सकूं। और इसकी ये बात सुन के काफी सारे लोग शॉक में चली जाती है। निंग टैंग फिर यहाँ पे कहता है कि लगता है मुझे अपने टेन फोल्ड कल्टीवेशन पावर को एक्टिवेट करना पड़ेगा और वो ऐसे ही करता है जिस वजह से वो यहाँ की ऑरा को पहले से दस गुना तेजी से ऑब्जॉर्ब करने लग जाता है, जिस वजह से यहाँ पे अर्थक्वेक आने लग जाते हैं और इसकी वजह से यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं वो शॉक में चले जाते हैं और यहाँ पे घबराने लग जाते हैं। पर इसको यहाँ पे वाटर ड्रैगन स्टेप्स मिल जाता है एक रिवॉर्ड के तौर पर, जिसे ये कुछ ही देर में सीख भी जाता है। निंग टैंग की बॉडी में अब ऑरा तो स्टोर हो चुका होता है पर यहाँ पे नई स्किल्स के बिना ये किसी काम की नहीं है। तो यहाँ पे एक लड़की से पूछता है क्या तुम मुझे बता सकती हो कि आखिरकार इस सेक्ट की टेक्निक कहाँ पे है। ये इसे बताती है कि फैमिली हेड जो स्क्रिप्चर डेमोस्ट्री है वहाँ पे ये टेक्निक आपको मिल जाएंगी और वो जगह आज खुली भी हुई है। तो ये कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया, पर ये कहता है कि आखिरकार अभी अभी तुमने मुझे क्या कहा। ये इसे कहती है कि दरअसल अगर हम रिकॉर्ड्स के हिसाब से चले जो Empress को शादी करता है वो यहाँ का फैमिली हेड बन जाता है। निंग टैंग इसे कहता है कि फैमिली हेड की जगह तुम मुझे ओल्डर ब्रदर बुला सकती हो और ये फिर यहाँ से चले जाता है। निंग टैंग फिर यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट के यहाँ पे आके एक पर्सन से पूछता है क्या तुम सब यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट के लिए खड़े हो, आखिरकार ये लाइन कब खत्म होगी। पर ये पर्सन जब यहाँ पे इसको देखता है तो ये कहता है कि फैमिली हेड आप यहाँ पे क्या कर रहे हो। और जब यहाँ पे लड़कियां इसे देखती है तो वो उसे चिपकने लग जाती है और सभी लड़के इससे जेलस हो जाते हैं। तभी यहाँ पे एल्डर गु यान आ जाते हैं जो कि कहते हैं कि इस जगह की रूल और मर्यादा है, आखिरकार तुम सब ऐसी चीज यहाँ पे कैसे कर सकते हो। गु यान को देखे सभी लोग यहाँ पे बात करने लग जाते हैं कि एल्डर गु यान यहाँ पे काफी ओल्ड फैशन है और वो अपने रूल्स के हिसाब से काफी स्ट्रिक्ट है, पर बेशक यहाँ पे ये अपने इसके हस्बैंड क्यों ना हो, गु यान इन्हें कभी भी यहाँ पे स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं देने वाले। पर एल्डर गु यान यहाँ पे इसके सामने झुक जाते हैं और कहते हैं कि फैमिली हेड को मैं ग्रीट करता हूँ और साथ ही साथ डेमोन्स्ट्री की इसे की भी दे देते हैं, जिसे प्रेस करने के बाद ये डेमोन्स्ट्री के अंदर चले जाता है। पर यहाँ पे ये डायरेक्ट फिफ्थ फ्लोर में जाता है जहाँ पे इसकी कैपेसिटी इतनी नहीं होती और ये देख के सभी लोग हैरान हो जाते हैं। पर ये अपने लिए बेस्ट टेक्निक चुनना चाहता था, इसी वजह से ये सबसे बड़े वाले फ्लोर में गया होता है और यहाँ पे इसे एक बड़ी टेक्निक भी मिल जाती है जो कि होती है advance earth rank demon king technique. और कुछ ही देर में ये इस टेक्निक को सीख जाता है, जिस वजह से यहाँ पे बाहर सभी लोगों को काफी बड़ा झटका लगता है। लोग समझ नहीं पा रहे होते कि आखिरकार ये शॉक वेव कहाँ से आया। गुयान फिर निंगटैंग से पूछता है कि फैमिली हेड क्या आप ठीक तो है ना, हमें यहाँ पे एक जोरदार झटका लगा है, इसी वजह से मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या आप पे कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। निंगटैंग कहता है कि हाँ एक प्रॉब्लम है, अब तक मैं सिर्फ कुछ ही बहुत स्पिरिचुअल वेन्स को ओपन कर पाया हूँ। तो ये कहता है कि आपको इस चीज के ऊपर डिप्रेस होने की कोई जरूरत नहीं है, अगर आप दस भी ओपन कर देते हो तो भी वो आपके लिए काफी बड़ी बात रहेगी। पर यह निंगटैंग इसे कहता है कि मेरे पास अभी भी फिफ्टी परसेंट और बाकी है और मैं बस अब तक सौ स्पिरिचुअल वेन्स को ओपन करने में कामयाब हुआ हूँ। तो गुयन इसकी ये बात सुन के हैरान हो जाता है, क्योंकि इस तरह के लेवल तक पहुंचना काफी मुश्किल होता है। एक हेवनली बीइंग इस चीज को अचीव कर सकता है, वो भी तीस मिनट में। वही गुयान को शौक देने की वजह से निंगटैंग को यहाँ पे रिवॉर्ड के तौर पे गॉड रैंक की टेक्निक मिल जाती है। ये फिर हमें बताता है कि मार्शल आर्ट की दुनिया पांच कैटेगरीज में बटी हुई है, हाई से लेकर लो रैंक तक, गॉड, हेवन, अर्थ और ब्लैक और येलो रेल्म। और गॉड रिकॉर्ड सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट गॉड रैंक स्किल है। और इसके बाद ये अपने सिस्टम को इसे कल्टीवेट करने के लिए कहता है और ये धीरे धीरे इसकी बॉडी में ऑब्जर्व होना चालू हो जाती है। पर यहाँ पे इसे कुछ अजीब सा महसूस होने लग जाता है और इसकी यहाँ पे हड्डियां दोबारा टूट के दोबारा बनने लग जाती है, मानो ये दोबारा से पैदा हो रहा हो। यहाँ पे इसका जो सिस्टम है इसे बताता है कि इसने अब तक गॉड रैम के रिकॉर्ड को सिर्फ थर्टी परसेंट ही ऑब्जर्व किया है। इसके स्पिरिचुअल वेन्स भी अब ओपन होने वाले होते हैं, पर ये फिर भी यहाँ पे गॉड रैम के रिकॉर्ड को देखना चाहता था, इसी वजह से ये इसे बीच में ड्रॉप नहीं करता और और भी ज्यादा स्पिरिचुअल वेन्स को एक्टिव करने लग जाता है। वही गुयान कह रहा होता है क्या फैमिली हेड सचमुच इतने ज्यादा टैलेंटेड है, मुझे कभी नहीं लगा था। उनकी कल्टीवेशन टैलेंट सचमुच इंसेन है, इतने कम एज में वो इतना ज्यादा ऑरा को पोजेस कर रहे हैं, सचमुच वो एक इनविंसिबल है। तभी यहाँ पे एक बूढ़ा आदमी आ जाता है जो कि कहता है कि आखिरकार ये सब मेरे सेक्ट में हो क्या रहा है, और ये सुप्रीम एल्डर होते हैं जगह के। ये कहते हैं कि आखिरकार यहाँ पे सब हो क्या रहा है। तो यहाँ पे गुयान कहता है कि आपका ब्रेक थ्रू कैसा रहा। सुप्रीम एल्डर इसे डांटते हुए कहते हैं कि आखिरकार मेरा ब्रेक थ्रू कैसे होगा, अचानक से जितना भी हो रहा था वो गायब हो गया और आखिरकार ये सब चल क्या रहा है और ये चीज किसने की है। गुयान इसे बताता है कि लगता है आपको पता नहीं है पर Empress ने शादी कर लिया और ये उनके हस्बैंड ही कर रहे हैं। तो ये कहता है कि उस लड़की ने शादी कर ली, आखिरकार उसका हस्बैंड है कौन, क्या वो किसी बड़े पैलेस का एम्परर है या फिर कहीं का लॉर्ड है। ये कहता है कि उनमें से कोई भी नहीं है, वो हमारे सेक्ट का एक स्टूडेंट है। तो ये कहता है कि एक स्टूडेंट आखिरकार वो उसकी वर्दी कैसे हो सकता है, आखिरकार एक आम आदमी में उसे ऐसा क्या दिखा कि उसने एम्परर से शादी करने के लिए मना कर दिया। तभी यहाँ पे Empress आ जाती है जो कि इसे कहती है कि किसी आम Empress से वो मेरे काफी ज्यादा काबिल है। सुप्रीम एल्डर फिर से कहते हैं कि लड़की तुम्हें पता भी है तुमने क्या किया है, हमें एक बड़े अलायंस की जरूरत थी ताकि हम अपनी सेक्ट को बचा सके। अगर तुम्हें शादी ही करनी थी तो तुम्हें एक ताकतवर हस्बैंड को चुनना चाहिए था, आखिरकार तुमने एक बच्चे से शादी क्यों की।
Empress ऐसे कहती कि सुप्रीम एल्डर जो आप कह रहे हो आपको उसके ऊपर थोड़ा ध्यान देना चाहिए, मैं एक एम्प्रेस हूँ और आपको मेरे पर्सनल अफेयर्स के बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। ये कहते कि ठीक है एम्प्रेस। तभी यहाँ पे इन्हें झटके की आवाज सुनाई देती है और इन्हें पता चलता है कि यहाँ पे थंडर ट्रिब्यूशन हो रहा है, पर ये लोग समझ नहीं पा रहे होते हैं कि आखिरकार यहाँ पे थंडर ट्रिब्यूशन क्यों हो रहा है। सुप्रीम एल्डर ने बताते हैं कि थंडर ड्रैगन अभी एक फॉर्म में आ रहा है और वो अपने स्पिरिचुअल सी के अंदर से उसे घुसाना चाहता है, जिस वजह से वो अपने सारे स्पिरिचुअल वेन्स को ओपन कर लेगा। इनकी ये बात सुन के गुयान कहता है कि आखिरकार ये कैसे पॉसिबल है, मैंने कभी नहीं सुना कि किसने यहाँ पे ट्रिब्यूशन के यूज करके अपने स्पिरिचुअल वेन्स को ओपन किए हो। सुप्रीम एल्डर फिर कहते हैं कि लड़की क्या तुम्हारा हस्बैंड सचमुच एक आम स्टूडेंट है, जैसा उसके पास टैलेंट है उस हिसाब से तो वो एम्परर लेवल कुछ ही दिनों में पहुंच सकता है। वही एम्परर सोच रही होती है ये सब उसके गॉडली फिजिक्स की वजह से, इस वजह से वो इतने सारे स्पिरिचुअल रैम्स को ओपन कर पा रहा है। अगर सब कुछ ऐसे ही चलता रहा तो वो चुटकी बजाते ही एक गॉड बन जाएगा। तभी यहाँ पे ये लोग देखते हैं कि यहाँ पे जो उसकी स्पिरिचुअल सी है वो बंद हो रही होती है और अगर ड्रैगन डायरेक्ट उसकी बॉडी में घुसा तो यहाँ पे उसकी जो बॉडी है वो फट जाएगी। तो एम्प्रेस कहती है कि तुम सब पीछे हटो और ये सब देखो जब तक मैं उसे प्रोटेक्ट कर रही हूँ, और ये अपने ऑरा को इसके अंदर ट्रांसफर करने लग जाती है ताकि वो इस ट्रिब्यूशन को आराम से झेल सके। और यहाँ पे ऐसे ही करने लग जाती है और उसी के साथ यहाँ पे नियंग टैंग के अंदर जो है वो ड्रैगन समाने लग जाता है और धीरे धीरे करके यहाँ पे इसके कपड़े भी फट जाते हैं। पर वक्त पे यहाँ पे निंगटेंग इसे पकड़ लेता और कहता है कि वाइफ तुम्हारा शुक्रिया, तुमने मुझे बचाने के लिए अपने कपड़े भी फाड़ लिए। ये ऐसे कहती है ऐसा कुछ भी नहीं और मुझे छोड़ दो, इससे पहले मैं तुम्हें कुछ कर दूं। वही गुयान यहाँ पे सुप्रीम एल्डर से पूछता है कि आखिरकार आपने अपने वक्त में कितने स्पिरिचुअल वेन्स को ओपन किया था एक बार में। ये कहते हैं कि मैं अपने वक्त का जीनियस था और मैंने टोटल यहाँ पे 80 स्पिरिचुअल वेन्स को ओपन किया था। ये लड़का एक्सट्रीमली टैलेंटेड लग रहा है, मेरे हिसाब से इसने 40 या फिर 50 स्पिरिचुअल वेन्स को तो ओपन किया ही होगा। गुयान फिर निंगटैंग से पूछते हैं कि आखिरकार आपने कितने स्पिरिचुअल वेन्स को ओपन किया है, तो ये कहता है कि मुझे चेक करना पड़ेगा। और जब निंगटैंग देखता है तो ये बताता है कि उसने करीब 199 स्पिरिचुअल वेन्स को ओपन किया है। और इसकी ये बात सुन के सुप्रीम एल्डर यहाँ पे शॉक में चले जाते हैं। वहीं से कुछ ही दूर डॉगसिंग किंगडम की इंपीरियल कोर्ट के यहाँ दिखाया जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं फिजिशियन टियन लियाओ को और साथ ही साथ डोंगसिंग किंगडम के एम्परर लिन बा को। यहाँ पे फिजिशियन से बता रही होती है कि जहाँ पे ये ट्रिब्यूशन हुआ है वो हेवनली डेमोनिक सेक्ट के यहाँ पे है। तो ये कहते हैं कि दोबारा से हेवनली सेक्ट, मेरा बेटा जब से वहां से वापस आया है तब से ना वो कुछ बोल पा रहा है ना कुछ कर पा रहा है और यहाँ तक कि मेडिसिन भी उसे ठीक नहीं कर पा रही है। ये फिर लियंग टांग को कहता है कि बाकी अलायंस से कांटेक्ट करो, हमें हेवनली सेक्ट को डिस्ट्रॉय करना है। तो लियन टियाओ कहता है कि वहां पे एम्प्रेस भी है, तो ये कहता है तो क्या हुआ, हेवनली डेमोनिक सेक्ट डॉगसिंग किंगडम के अंदर आता है और वो दिन प्रतिदिन हमसे ताकतवर बनते जा रहे हैं। मैं हमेशा चिंता में रहता हूँ कि अगर उन्हें जल्दी ही तबाह नहीं किया गया तो एक दिन वो इंपीरियल फैमिली को ही एलिमिनेट कर देंगे। वहीं पे हमें एम्परर जंग टियान को दिखाया जाता है जो कि कह रहे होते हैं कि इतना बड़ा थंडर रेवोल्यूशन कहीं एम्प्रेस ने ब्रेक थ्रू तो नहीं कर लिया गॉड रैम से। ये कहते हैं कि मुझे नहीं लगता इतनी जल्दी वो ब्रेक थ्रू कर पाएगी क्योंकि ये काफी ज्यादा मुश्किल होता है और अगर उसने सचमुच ब्रेक थ्रू किया है तो इसका मतलब हम अगर छह महीने में उनके ऊपर हमला करेंगे तो हम सबके सब मारे जाएंगे।
जैंगटेन फिर से कहती कि तुमने बिल्कुल सही कहा, गॉड बनना इतना आसान नहीं है और वो अब तक गॉड रेल्म में नहीं पहुँची है। लगता है तुम उस कहानी को भूल चुके हो कि सौ साल पहले काफ़ी सारे एम्प्रेस ने ट्राई किया था गॉड रेल्म में पहुँचने के लिए, पर सबके सब नाकामयाब हुए और वो सबके सब मारे गए। वही एल्डर टियांग फैंग कहते हैं कि इतना बड़ा थंडर ट्रिब्यूशन हुआ है जिसने पूरे डोमेन को हिला के रख दिया है, इसका कहीं ना कहीं से तो सोर्स हो गई। जैंगटेन इन्हें कहते हैं कि इसका सोर्स कहीं से भी हो, हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता, पर एम्प्रेस और डेमोनिक सेक्ट हमारे लिए खतरा बनते जा रहे हैं, हमें जल्दी से जल्दी उन्हें मिटाने की तैयारी करनी पड़ेगी। वहीं पे हमें डेमोनिक सेक्ट क्या दिखाया जाता है, जहाँ पे एल्डर सोच रहे होते हैं कि मुझे नहीं लगा था कि इस तरह का पर्सन भी हमारे सेक्ट में हो सकता है। ये लड़का एक शार्प वेपन की तरह है, फ्यूचर में ये आराम से गॉड रेल्म को भी छू सकता है। वहीं पे हमें दिखाया जाता है निंग टैंग और एम्प्रेस को, जो कि इसके कपड़े फाड़ देती है। तो निंग टैंग कहता है कि हनी, आखिरकार तुम ये सब खुले में क्या कर रही हो, सभी लोग हमें ही देख रहे हैं, हमें ये सब प्राइवेट में करना चाहिए। पर तभी यहाँ पे ये इसे झटका दे देती है। तो ये सब पूछता है कि तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? एम्प्रेस से बताती कि तुम्हारे शरीर के अंदर हिडन डैमेज थे ट्रिब्यूशन के और मैंने तुम्हें उसे रिकवर करने में मदद किया है। तो ये कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया, लगता है मेरी वाइफ मेरे बारे में काफ़ी ज़्यादा चिंता कर रही है और इस चीज़ से मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई। पर एम्प्रेस यहाँ पे अपनी ताकत का यूज़ करके इसे दूर फेंक देती है। गोयान फिर से पूछता है कि एम्प्रेस फैमिली है ठीक तो होंगे ना? तो ये कहते कि चिंता मत करो, मैंने सिर्फ़ अपनी ताकत का दस परसेंट यूज़ किया है, वो इसे मरेगा नहीं है। और हाँ, आज जो भी कुछ हुआ उस बारे में किसी को भी मत बताना, अगर किसी ने भी इस चीज के बारे में किसी को भी बताया तो मैं उसे बेरहमी से मार दूँगी। तो ये कहते कि ठीक है। वहीं पे हमें निंग टैंग को दिखाया जाता है जो कि लड़कियों की नहाने वाली जगहों पर गिर जाता है और ये सोचता है कि मेरी फैमिली हेड की रेपुटेशन अब मिट्टी में मिल चुकी है। ये फिर इन सबको समझाने की कोशिश करता है कि ये सब एक्सीडेंट था, मैं तुम सबको इस चीज के बारे में बता सकता हूँ। ये लोग कहते हैं कि लगता है हमारे फैमिली हेड पीपिंग टॉम है, अगर आप हमारा सब कुछ देखना चाहो तो हम दिखा सकते हैं। ये इन सबको समझाने की कोशिश करता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, पर ये लड़की इसके ऊपर हमला कर देती है और इसे पकड़ने लग जाती है, पर ये किसी तरह यहाँ से बच के निकल जाता है। ये फिर सोचता है कि आखिरकार एम्प्रेस क्या सोच रही थी कि उसने मुझे यहाँ पे फेंक दिया और साथ ही साथ मेरी गॉडली फिजिक्स, अगर मैं वहाँ पे थोड़ी देर रुकता तो पता नहीं ना जाने क्या हो जाता। मैं उसके ऊपर चीट नहीं करना चाहता क्योंकि वैसे भी हमारे रिलेशन इतना अच्छा नहीं है। तभी यहाँ पे इसके सामने एम्प्रेस आ जाती है जो कि कहती है कि लगता है तुमने नहा लिया, अब मेरे साथ चलो। तो ये कहते हैं कि तुम मुझे कहाँ ले जा रही हो? ये कहती कि चिंता मत करो, मेरे साथ चलो। ये दोनों फिर एक गुफा के यहाँ पे आ जाते हैं जहाँ पे निंगटैंग पूछता है कि आखिरकार तुम मुझे ये कहाँ पे ले आई? ये इसे बताती है ये फॉरबिडन रीजन है हमारे सेक्ट का, इस जगह का नाम हेवनली डेमोनिक केव है और यहाँ पे जितने भी पहले लीडर्स रह चुके इस सेक्ट के उन सबके स्पिरिचुअल टैबलेट्स है। पर निंगटैंग सोच रहा होता है कि आखिरकार ये सब ये मुझे क्यों बता रही है। वहीं पे एम्प्रेस सोच रही होती है कि अगर मुझे मैनुअल मिल गया तो मैं गॉड रेल्म में ब्रेक थ्रू कर लूँगी और मुझे उन बेकार लोगों से डरने की कोई भी जरूरत नहीं होगी। एम्प्रेस फिर से कहती है कि मैं चाहती हूँ कि तुम अपना जो थोड़ा सा ब्लड है वो स्टैचू के ऊपर डाल दो। ये कहता है कि मेरा ब्लड आखिरकार तुम्हारे से मतलब क्या है? एम्प्रेस कहती कि चिंता मत करो, इससे तुम्हें कुछ भी नहीं होने वाला, अगर मुझे तुम्हें खत्म ही करना होता तो मैं तुम्हें कब का खत्म कर देती और तुम बच भी नहीं पाते। निंगटैंग फिर यहाँ पे सोचने लग जाता है कि वो जो कह रही है वो बिल्कुल सही है क्योंकि वो मुझसे काफी ज्यादा ताकतवर है, वो मुझे पल भर में ही मार सकती है। और थोड़ी देर सुनने के बाद ये कहता है कि ठीक है, मैं ये चीज तुम्हारे लिए करने के लिए तैयार हूँ। ये फिर अपने ब्लड का थोड़ा एसेंस यहाँ पे उस मूर्ति के ऊपर गिरा देता है और वो मूर्ति के इंसान का रूप ले लेती है और कहती है कि हेवनली डेमोनिक सेक्ट के लोगों, मैं फाइनली जाग चुका हूँ। तो यहाँ पे Empress से कहती है, क्या तुम ही सेक्ट के फाउंडर हो? एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है जो डेमोनिक सेक्ट के एंसेस्टर होते हैं वो अब जाग चुके होते हैं और इन्हें देख के Ning Tian सोच रहा होता है कि डेमोनिक सेक्ट को स्टैब्लिश हुए करीब एक हजार साल बीत चुके हैं, पर आखिरकार ये अब तक जिंदा कैसे है। और तभी यहाँ पे एंसेस्टर कहते हैं कि करीब एक हजार साल बीत चुके थे और फाइनली गॉडली फिजिक्स वाला यहाँ पे आ गया, मैं काफी खुश हूँ। पर यहाँ पे Empress से कहती कि आखिरकार आपका मतलब क्या है और आखिरकार वो मैनुअल कहाँ पे है जिसे मैं गॉड बन सकती हूँ जैसा आपने प्रॉमिस किया था। पर एंसेस्टर से कहते कि लड़की तुम सचमुच काफी ज्यादा जिद्दी हो, क्या तुम्हें सचमुच लगता है कि मैनुअल को प्रैक्टिस करने से तुम गॉड बनने का रास्ता ढूंढ निकालोगी? वो बस एक अफवाह थी जो कि मैंने बनाई थी और तुम्हारी बेवकूफी का शुक्रिया, तुमने मेरा काफी वक्त बचाया है क्योंकि तुम्हारी वजह से मैं गॉडली फिजिक्स वाले को ढूंढ पाया। इसकी ये बात सुन के Ning Tian सोचता है इसका मतलब उसने मेरी गॉडली फिजिक्स की वजह से मुझसे शादी की ताकि वो एक गॉड बन सके। तो Empress से कहती है कि जो एंसेस्ट्रल टेक्निक जो कि आपने हमें पास डाउन की थी और हमारे generation to generation pass down होती जा रही है सेक्ट में, क्या उसका यही पर्पस था कि इस दुनिया में आप वापस आ सको? ये कहता कि तुमने बिल्कुल सही कहा, प्रीवियस जितने भी लीडर रहे वो यूजलेस थे और उनमें से कोई भी गॉडली फिजिक्स को ढूंढ नहीं पाया, पर लकीली इस बार तुमने मेरे लिए वो कर दिखाया। तो Empress कहती है क्या तुम मेरे साथ मजाक कर रहे हो? और वो हेवनली डेमोनिक पाम का यूज करके इसके ऊपर हमला कर देती है जो कि काफी भयानक होता है। इसके इस हमले को देख के Ning Tian सोचता है कि इसकी ताकत मुझसे कई गुना ज्यादा है क्योंकि वो एम्परर लेवल की है और उसके जो पाम का हमला है वो मुझसे कई गुना ज्यादा ताकतवर है। तभी यहाँ पे एंसेस्टर Empress को कहते हैं कि छोटी लड़की, बेशक तुम इमॉर्टल एम्परर रेल्म कल्टीवेटर हो, पर फिर भी तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती क्योंकि मैं तुम्हारा एंसेस्टर हूँ। पर हाँ, अभी मैं जिस स्टेट में हूँ मैं तुमसे मुकाबला नहीं कर सकता, पर मैं इतना पागल नहीं हूँ कि मैं तुम्हारे ऊपर डायरेक्ट हमला करूँ क्योंकि मेरा टारगेट तुम्हारा हस्बैंड है। और वो Ning Tian के ऊपर हमला कर देता है। Ning Tian कहता है कि मैं समझ गया कि तुम्हें मेरी बॉडी चाहिए, तो आओ मेरी बॉडी को ले लो। यहाँ Empress इसे बचाने की कोशिश करती है पर काफी देर हो जाती है और वो इसकी बॉडी के अंदर घुस जाता है। वहीं पे हमें स्पिरिचुअल सी के यहाँ दिखाया जाता है, जहाँ पे यहाँ पे एंसेस्टर कह रहा होता है कि जैसे कि मैंने सुना था गॉडली फिजिक्स हर तरह के कल्टीवेशन को सपोर्ट करता है, इसी वजह से ये सबसे बेहतर होता है। पर तभी ये देखता है कि यहाँ पे स्पिरिचुअल सी भी होता है और वो सोचता है कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि इसके डंटियास के अंदर स्पिरिचुअल सी भी होगा, लगता है मैं काफी ज्यादा लकी हूँ। पर तभी इसे यहाँ पे झटकों की कुछ आवाज सुनाई देती है और ये सोचता है कि आखिरकार ये झटके की आवाज कहाँ से आ रही है। और ये देखता है कि इसकी बॉडी के अंदर थंडर ड्रैगन स्पिरिचुअल वेन्स होती है। इन्हें देख के ये कहता है कि मैंने तो कभी नहीं सुना कि किसी की स्पिरिचुअल वेन्स थंडर ड्रैगन भी बन सकती है। पर तभी इसे याद आता है कि एंशिएंट टाइम से थंडर और लाइटनिंग जो है वो स्पिरिट की दुश्मन है और अगर यहाँ पे इसने जरा से भी चूक की तो यहाँ पे इसका खात्मा हो सकता है। ये फिर सोचता है ये इस बॉडी में अब नहीं रह सकता। पर तभी इसे यहाँ पे कुछ आवाज आती है और वो कहता है कि ओल्ड मैन, अब जब तुम मेरे शरीर के अंदर आ ही चुके हो तो मैं तुम्हें इतनी आसानी से तो बाहर जाने नहीं दूंगा। ये समझ जाता है कि लड़का काफी ज्यादा चालाक है। इसे पता था कि मेरी स्पिरिचुअल स्टेट जो है वो थंडर और लाइटनिंग से काफी ज्यादा डरती है और ये जबरदस्ती मुझे अपने शरीर के अंदर नहीं डाल सकता था और तभी इसने जानबूझ के मुझे अपने शरीर के अंदर आने दिया। तभी यहाँ पे Ning Tian का सिस्टम उसे बताता है कि हेवनली डीमन को शॉक करने की वजह से इसे स्पिरिट डिस्ट्रक्शन स्किल मिला है। Ning Tian फिर इसे कहता है कि क्या हुआ हेवनली डीमन, अब तुम उतने एरोगेंट नहीं हो क्या? ये कहता है कि बच्चे बेशक अभी मैं स्पिरिट फॉर्म में हूँ पर फिर भी मैं एक इमॉर्टल एम्परर रेल्म में हूँ, तुम मुझे इतनी आसानी से नहीं मार सकते। इसके बाद ये हेवनली पाम का यूज करके इसके ऊपर हमला कर देता है, पर यहाँ पे Ning Tian अपने ड्रैगन की मदद से इसके हमले को रोक देता है, जो देख के हेवनली डीमन शॉक में चले जाता है। जिसके बाद Ning Tian अपनी स्किल का यूज करके इसके ऊपर हमला कर देता है, जो कि होती है स्पिरिट डिस्ट्रक्शन स्किल। और इस हमले के बाद ये अपनी आधी ताकतों का यूज नहीं कर पा रहा होता है। तो ये इसे कहता है कि हेवनली डीमन अब तुम्हें स्ट्रगल करना बंद कर देना चाहिए और चुपचाप मेरे गॉडली फिजिक्स के लिए पावर बन जाना चाहिए। तो ये कहता है कि बच्चे मैं तुम्हें खत्म कर दूंगा। पर Ning Tian यहाँ पे अपने ड्रैगन को इसे ऑब्जर्व करने का आदेश देता है और ऐसा ही होता है और ऐसा करके हेवनली डीमन मारा जाता है। वहीं पे हमें बाहर दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं Empress को, जो कि कह रही होती है कि मैनुअल जिससे मैं गॉड बन सकती थी वो सिर्फ एक अफवाह थी, ये सब एक स्कैम था, पर आखिरकार अब मैं इसका क्या करूं, इसने मेरी बॉडी को छुआ है, मैं इसे जिंदा नहीं रहने दे सकती। पर छोड़ो, मुझे धोखा मिला है, पर मैं हेवनली डीमन को इसके शरीर के ऊपर कब्जा करने नहीं देख सकती मेरी आंखों के सामने। और ये उसके ऊपर अपनी पावर का यूज करके हेवनली डीमन को हटाने लग जाती है। तभी यहाँ पे Ning Tian को होश आ जाता है और ये इसे पूछती है कि तुम पोजेस थे ना? ये कहता है कि तुम क्या कह रही हो? ये कहती है कि तुम ठीक तो हो ना, वो एंसेस्टर इमॉर्टल एम्परर रेल्म में थे और तुम ब्लैक वॉरियर रेल्म में हो, आखिरकार उनकी सारी पावर को तुमने कैसे सक कर लिया? ये हंसते हुए कहता है कि इतने सारे स्पिरिचुअल पावर के बाद मुझे काफी सारा ऑरा मिलेगा, है कि नहीं? तब यहाँ पे इसके सिस्टम इसे बताता है कि होस्ट ने सारे बाउंड्रीज को क्रॉस कर दिया है। उसने फोर्सफुली एक कल्टीवेटर का जो कि इमॉर्टल एम्परर रेल्म में था उसकी सारी पावर को सक कर लिया है, जिस वजह से ऑब्जर्वेशन में दिक्कत आ रही है और अब सेल्फ डिस्ट्रक्शन मोड ऑन होने वाला है। और थोड़ी देर में Ning Tian महसूस करता है कि जो उसकी स्पिरिचुअल सी है वो लावा की तरह बॉईल हो रहा है और उसका शरीर पूरी तरह गर्म हो चुका है और ये कुछ ही देर में एक्सप्लोड हो जाएगा। पर तभी यहाँ पे Empress इसे किस कर लेती है। Empress फिर इसे कहती है अगर तुम एक्सप्लोड नहीं होना चाहते हो तो शांत रहो। यहाँ पे Ning Tian सोचता है क्या वो मेरी मदद कर रही है मेरी वायलेट स्पिरिचुअल पावर को सप्रेस करने में। यहाँ पे फिर हमें कुछ घंटे बाद दिखाया जाता है जहाँ पे Empress इसे धक्का मार के कहती है कि अब तुम ठीक रहोगे। यहाँ पे ये सोचता है कि वैसे तो ये प्रोसेस काफी एक्साइटिंग था पर ये जल्दी खत्म हो गया। जिसके बाद ये इसे कहती है कि ये तुम्हारे लिए है। ये पूछता है ये क्या है? ये बताती है ये स्पिरिट पर्ल है जिसके अंदर स्पिरिट्स की एनर्जी है और ये हेवनली डीमन का ऑरा कंटेन करता है। तुम इसे डेली ऑब्जर्वेशन कल्टीवेट टूल के तौर पर यूज कर सकते हो, पर याद रखना इसका ज्यादा यूज मत करना, अगर तुमने ज्यादा यूज किया तो तुम दोबारा से फट सकती हो और हर बार मैं तुम्हें बचाने के लिए नहीं आ सकती। ये कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया, पर अब जब हम हेवनली डीमन को डिस्ट्रॉय कर चुके हैं तो क्या हम अपने पूर्वजों के आंखों में धोखेबाज नहीं है क्या? पर Empress उस जगह को तोड़ते हुए कहती है कि वो आदमी हमारे जनरेशन के लीडर को हमेशा से धोखा देते आए हुए अपने मतलब के लिए, वो आदमी हमारे सेक्ट की मेंबर कहलाने के लायक नहीं है, तो इस वजह से हमने किसी को भी धोखा नहीं दिया। पर Empress यहाँ पे जाते हुए सोच रही होती है कि मुझे नहीं लगा था कि मैनुअल एक झूठ निकलेगा, बिना गॉड बनने के गाइडेंस के मैं कुछ नहीं कर सकती, ना ही मेरा ब्रेक थ्रू हो सकता है, और जब हमारे अलायंस हमारे ऊपर हमला करेंगे तो आखिरकार अब हम क्या करेंगे, पर इसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते। जब वो लोग हमारे ऊपर हमला करने के लिए आएंगे तो हम अपनी पूरी ताकत से उन्हें रोकने की कोशिश करेंगे। बेशक हेवनली डेमोनिक सेक्ट डिस्ट्रॉय हो जाए, पर मैं भविष्य में उस कल्प्रिट को सजा दे के रहूंगी। तभी Ning Tian कहता है कि लगता है मैं ब्रेक थ्रू करने वाला हूँ। ये फिर सोचती है कि सचमुच इसके पास गॉडली फिजिक्स है, अभी बस कुछ ही दिन हुए हैं पर वो काफी बार ब्रेक थ्रू कर चुका है, ये चीज काफी कम देखने को मिलती है। ये फिर इसे कहती है कि मैं यहाँ से जा रही हूँ ताकि तुम पीसफुली यहाँ पे कल्टीवेट कर सको। हमें फिर कुछ देर बाद दिखाया जाता है जहाँ पे Ning Tian one star spiritual realm में ब्रेक थ्रू कर चुका होता है। ये फिर यहाँ कहता है कि स्पिरिचुअल रेल्म में एंटर होते ही डिफिकल्टीज और ज्यादा बढ़ गई है कल्टीवेशन के लिए, जिस वजह से मुझे और ज्यादा ऑरा की जरूरत पड़ेगी। पर बेशक भविष्य में जो कुछ भी हो, सबसे पहले मुझे अपने फाउंडेशन को स्टेबल करना पड़ेगा। वहीं से हमें कुछ ही दूर शैडो डेमोनिक सेक्ट के यहाँ दिखा जाता है, जहाँ पे एक बंदा कहता है कि सेक्ट लीडर यन शशि यहाँ पे आ चुका है। तो सेक्ट लीडर कहते हैं कि शशि क्या तुमने ब्रेक थ्रू किया है? ये कहता है कि हाँ सेक्ट लीडर, आपका ये शिष्य ऑलरेडी स्पिरिचुअल रेल्म के पीक तक पहुंच चुका है, मैं बस एक कदम दूर हूँ अर्थ किंग रेल्म में पहुंचने की। यह कहते है कि तुम अभी सिर्फ बीस साल की हो और तुम अभी से इतनी ताकतवर हो, तुम्हारी जितनी पोटेंशियल है उस हिसाब से तो हमारे सेक्ट को हमारा सक्सेसर मिल चुका है। पर यह शर्मिंदगी है कि हमारे सेक्ट को हेवनली डेमोनिक सेक्ट ने अपने नीचे दबा रखा है, जिस वजह से हम उसके आगे कभी निकल ही नहीं पाए। एंशिएंट टाइम से डीमंस की रिस्पेक्ट की जाती है क्योंकि वो ताकतवर है। शशि कहता है वो इसलिए क्योंकि हेवनली डेमोनिक सेक्ट के पास उनके ताकतवर Empress है जो कि उन्हें करीब सौ सालों से लीड करती हुई आ रही है। ये कहते हैं कि तुमने बिल्कुल सही कहा, हेवनली डेमोनिक सेक्ट जो है वो डेमोनिक पैथ को फॉलो करता है और वो कल्टीवेट करता है डेमोनिक आर्ट को, पर आखिरकार एक औरत जिसके सॉफ्ट हाथ है वो डेमोनिक पैथ को कैसे लीड कर सकती है? उसकी जगह हमारे डेमोनिक सेक्ट में से किसी को डेमोनिक पैथ का लीडर होना चाहिए था। शशि करीब तीन दिन के अंदर हेवनली डेमोनिक सेक्ट वाले डाओ कॉन्फ्रेंस को रखने वाले हैं, जहां पे तुम हमारे सेक्ट की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव बनोगे। और याद रखना तुम्हारा वहां प्रेजेंट होना जरूरी है क्योंकि तुम हमारे सेक्ट की रेपुटेशन हो। ये कहता है कि आपका मतलब क्या है? दरअसल काफी समय से डेमोनिक पैथ के लोग Empress से उतना ज्यादा खुश नहीं है और कुछ ही समय पहले काले बादलों ने यहाँ पे डेमोनिक सेक्ट को घेर लिया था और वहाँ पे थंडर टेबुलेशन हुआ था। इस बारे में लोगों को कुछ भी नहीं पता है, इस वजह से वहाँ पे कुछ ही दिनों में एक सारे जीनियसेस आने वाले हैं।
शशि कहता है इसका मतलब हम उनके स्टूडेंट को अपने पैरों के नीचे झुका देंगे ताकि हम Empress को चोट पहुंचा सके। ये कहता है कि तुमने बिल्कुल सही कहा, जब ऐसा होगा तो हम भी देखेंगे कि आखिरकार Empress यहाँ पे डेमोनिक पैथ की अपनी पोजीशन को कैसे संभाल के रखती है। वहीं पे हमें Ning Tian को दिखाया जाता है जो कि कह रहा होता है कि इस बार मैं लकी था कि हेवनली डीमन अपने स्पिरिचुअल स्टेट में था, जिस वजह से वो थंडर और लाइटनिंग को नहीं झेल पाया और मैं मरते मरते बच गया। और जैसे कि मैंने पढ़ा था काफी सारी फोर्सेस लगातार लड़ी जा रही है एक दूसरे से। मेरे हिसाब से हमें जरूर से भविष्य में जाके काफी सारे ऐसी सिचुएशन से गुजरना पड़ सकता है। और वो बिल्कुल सही थी, हर बार कोई मेरे साइड में नहीं रहेगा मेरी मदद करने के लिए, तो मुझे मेहनत करके जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अपनी ताकत को बढ़ाना पड़ेगा। तभी इसका सिस्टम इसे बताता है कि फुल मून का जो चांद है उसके अंदर ऑरा भरा हुआ है और ये बिल्कुल सही टाइम है कल्टीवेट करने के लिए। कुछ ही देर में यहाँ पे कुछ लोग आ जाते हैं जो कि कहते हैं कि आखिरकार कौन इतनी रात को फुल मून के क्लिफ की वहां पे कल्टीवेट कर रहा है। पर जब ये लोग देखते हैं ये फैमिली हेड होता है तो यहाँ पे लड़कियां कहती है कि फुल मून की नाइट को अपनी बीवी के साथ बिताने की जगह यहाँ पे कल्टीवेट कर रहे हैं, वो कितनी ज्यादा हार्ड वर्किंग है। वही लड़के यहाँ पे कहते हैं कि फैमिली हेड यहाँ पे हार्ड वर्क कर रहे हैं और हम भी उनके पीछे नहीं रहना चाहते, हम सब भी यहाँ पे कल्टीवेट करेंगे। और ये लोग यहाँ पे कल्टीवेट करने लग जाते हैं। वही इसका सिस्टम इसे बताता है कि सभी स्टूडेंट को शॉक और मोटिवेट करने की वजह से इसे रिवॉर्ड के तौर पर ten four moon light aura observation speed मिलती है। पर Ning Tian यहाँ पे सोचता है कि वो सब यहाँ पे शॉक किस वजह से हो गए, पर छोड़ो मुझे तो यहाँ पे पीसफुली कल्टीवेट करना है। और यहाँ पे ये ten four moon light aura observation को एक्टिवेट कर देता है और इस वजह से ये काफी तेजी से मून लाइट को ऑब्जर्व करने लग जाता है। और ये देख के बाकी सारे स्टूडेंट शॉक हो जाते हैं और इसकी तरफ बढ़ने लग जाते हैं। तभी यहाँ पे एक एल्डर आ जाते हैं जो कि कहते हैं कि आखिरकार तुम इतनी रात को यहाँ पे क्या कर रहे हो। यहाँ पे एक लड़की से बताती है कि ग्रेट एल्डर अपने मुंह बंद कीजिए, यहाँ पे फैमिली हेड कल्टीवेट कर रहे हैं। तो कहते हैं कि फैमिली हेड कल्टीवेट कर रहे हैं। ये कहते हैं कि मैं अपनी आंखों से बिल्कुल सही देख रहा हूँ, क्या फैमिली हेड सचमुच कल्टीवेट कर रहे हैं। ये सब फिर यहाँ पे बैठ जाते हैं ताकि वो सब भी कल्टीवेट कर सके। वहीं पे हमें Ning Tian को दिखाया जाता है जो कि यहाँ पे टू स्टार स्पिरिचुअल रेल्म में ब्रेक थ्रू कर लेता है और कहता है कि अगर ऐसी रहा तो मैं जल्दी ही अर्थ किंग रेल्म में पहुंच जाऊंगा करीब दो महीने के अंदर। इसकी बात सुन के एल्डर कहते हैं कि मुझे करीब दो साल लगे थे स्पिरिचुअल रेल्म से अर्थ रेल्म में पहुंचने में और ये प्लान कर रही है दो महीने के अंदर ये कर दिखाएगा। इसे क्या लगता है क्या ये पानी पीने जैसा आसान है? पर इसका कुछ कह नहीं सकते क्योंकि ये अब नॉर्मल है। तभी एक लड़का कहता है कि उधर देखो फैमिली हेड के अंदर से यहाँ रोशनी आ रही है। दरअसल यहाँ पे Ning Tian के सिस्टम ने उसे सबको शॉक करने की वजह से फेथ ऑफ कल्टीवेशन दिया होता है रिवॉर्ड के तौर पर। कहानी की शुरुआत होती है और हम देखते हैं Ning Tian को, जिसे यहाँ पे एक रिवॉर्ड मिला होता है जिसका नाम फेथ कल्टीवेशन होता है। इसमें अगर फॉलोअर्स आपके साथ कल्टीवेट करते हैं तो यहाँ पे फॉलोअर्स की जो कल्टीवेशन की स्पीड है वो डबल हो जाती है। साथ ही साथ होस्ट को यहाँ पे रिप्लेनिश मिलता है। ये सुन के यहाँ पे ये काफी खुश हो जाता है। पर यहाँ पे ज्यादा फॉलोअर्स के रखने की जगह नहीं थी तो ये सोचता है ये ग्रेट एल्डर को अपने साथ मिला लेगा जिससे ये और और रिप्लेनिश की ताकत और ज्यादा बढ़ा देगा। ये फिर एल्डर के पास चले जाता है और कहता है ग्रेट एल्डर आज आसमान काफी साफ होने वाला है, साथ ही साथ मून लाइट भी आज काफी ब्राइट है, तो अगर हम एक दूसरे के साथ कल्टीवेट करें तो हम इससे काफी कुछ गेन कर सकते हैं। पर ग्रेट एल्डर इस चीज के लिए मना कर देते हैं। पर तभी यहाँ पे सभी स्टूडेंट्स का ब्रेक थ्रू होने लग जाता है, जो देख के एल्डर सोचते हैं कि लगता है ये काफी ज्यादा लकी है उसने खुद कल्टीवेट करके अपना भी ब्रेक थ्रू करवाया और दूसरे का भी करवाया। अगर मैं भी इसके साथ मिल जाऊं तो शायद मैं भी ब्रेक थ्रू कर पाऊं। ये फिर इस चीज के लिए हाँ कर देता है और यहाँ पे कल्टीवेट करने लग जाता है, पर इसे कुछ भी स्पेशल महसूस नहीं हो रहा होता। तो स्टूडेंट्स इसे बताते हैं कि आपको ये चिल्लाना पड़ेगा कि फैमिली हेड सबसे कूलेस्ट है, तभी आप कल्टीवेट कर पाओगे। ये फिर चिल्लाता है कि फैमिली हेड सबसे कूलेस्ट है और इसकी जो कल्टीवेशन की स्पीड है वो डबल हो जाती है। वही Ning Tian सोच रहा होता है ऑरा ऑफ मूनलाइट और पर्ल और पावर ऑफ फेथ के साथ मेरी कल्टीवेशन की स्पीड और ज्यादा बढ़ गई है। वही ग्रेट एल्डर बोल रही होते हैं कि फैमिली हेड की यहाँ होने से लगता है हेवन ने हमें ब्लेस किया है। हमें फिर अगले दिन दिखाया जाता है हेवनली डेमोनिक पैलेस के यहाँ पे, जहाँ पे एल्डर लेट हो चुके होते हैं। तो ये से पूछते कि तुम लेट कैसे हो गए। एल्डर से बताते हैं कि वो मूनलाइट क्लिफ की वहाँ पे फैमिली हेड के साथ पूरी रात कल्टीवेट कर रहे थे। पर दूसरे एल्डर से कहते हैं कि फैमिली हेड तो सिर्फ ब्लैक वॉरियर रेल में आखिरकार तुम उसके साथ कल्टीवेट क्यों कर रहे थे। ये नहीं बताता है कि अगर आप फैमिली हेड को फॉलो करके कल्टीवेट करो तो आपकी कल्टीवेशन की स्पीड बढ़ जाती है। जो सुन के सभी लोग इसकी तारीफ करने लग जाते हैं और कहते हैं कि अगली बार हमें भी ले जाना। पर Empress ने कहती कि वो बात छोड़ो, अब मुद्दे की बात पे आती है। टाओ कॉन्फ्रेंस कुछ ही दिनों में चालू होने वाली है और अलग अलग सेक्ट से यहाँ पे अलग अलग जीनियसेस आने वाले हैं। ये बेशक एक फ्रेंडली मैटर हो, पर हमारे स्टूडेंट्स किसी से भी पीछे नहीं रहना चाहिए। ये कहते कि हाँ जरूर। हमें फिर तीन दिन के बाद दिखाया जाता है, जहाँ दुनिया भर से यहाँ पे अलग अलग जीनियसेस इनके यहाँ पे आने लग जाते हैं, जिन्हें देख के ये सब काफी ज्यादा हैरान होते हैं, जैसे कि सोरिंग सेक्ट का लिंग आओ या फिर शैडो डेमोनिक सेक्ट का यिंग शांची, जो कि जीनियसेस माने जाते हैं। उतने में यहाँ पे सेंट याओची आ जाती है। वैसे तो सेंट का किसी से भी झगड़ा नहीं है और साथ ही साथ वो Empress की वेडिंग में भी नहीं आई थी, पर वो इस बार सबको विजिट करने के लिए आई है। इसका मतलब यहाँ पे कुछ तो स्पेशल होने वाला है। तभी यहाँ पे एक बंदा कहता है कि आप सभी का हेवनली डेमोनिक सेक्ट में स्वागत है, मेरा नाम लिंग चैंग शेंग है और मैं आपको कॉन्फ्रेंस स्टेज तक गाइड करूंगा। पर याओची से पूछती है कि सीनियर, मैंने काफी सारे हेवनली सेक्ट के स्टूडेंट्स को क्लिफ के ऊपर कल्टीवेट करते हुए देखा है, क्या मैं पूछ सकती हूँ कि आखिरकार क्लिफ के टॉप पे कौन बैठा हुआ है? ये इसे बताता है कि वो हमारे फैमिली हेड है जो कि उन सभी डिसिप्लिन को गाइड कर रहे हैं। पर यहाँ पे लिन याओ कहता है कि वो तो सिर्फ स्पिरिचुअल रेल्म में है, आखिरकार वो इन सबको कैसे गाइड कर सकता है। वही हमें Ning Tian के यहाँ दिखाया जाता है, जहाँ पे काफी सारे और स्टूडेंट्स ने यहाँ पे ब्रेक थ्रू कर लिया होता है। Ning Tian फिर यहाँ से उड़ के कॉन्फ्रेंस स्टेज के यहाँ पे चले जाता है ताकि वो अपनी स्किल को और ज्यादा इंप्रूव कर सके सबको शॉक करके। वही कॉन्फ्रेंस स्टेज के यहाँ पे डेमोनिक सेक्ट के स्टूडेंट्स को सभी लोग चैलेंज दे रहे होते हैं, पर वो लोग अच्छे से उसे जीत रहे होते हैं क्योंकि काफी सारे जीनियस यहाँ पे डेमोनिक सेक्ट में भरे हुए हैं। ग्रेट एल्डर यहाँ पे कहते हैं कि हमारे पास इलाइट डिसिप्लिन है तो आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है, कॉन्फ्रेंस में हमारी ही जीत होने वाली है। पर ये कहती है कि खुश होने की कोई जरूरत नहीं है, तीन सबसे ज्यादा डिफिकल्ट वाले ओपोनेंट अब तक स्टेज पे आए नहीं है। तभी Ning Tian इसके पीछे आके कहता है अगर वो तीनों सबसे ज्यादा डिफिकल्ट ओपोनेंट है तो मैं उन्हें देखना चाहूंगा। तभी यहाँ पे यिंग शाशी स्टेज के यहाँ पे आ जाता है और कहता है कि कुछ लोग दाओ स्वॉर्ड को चुनते हैं कल्टीवेशन के लिए, कुछ लोग म्यूजिक दाओ को चुनते हैं। दाओ का जो पैथ होता है उसके खुद के कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, पर मैं यिंग शशि आज इन चीजों को मानने से इनकार करता हूँ।
मुझे इन चीजों के बारे में फिक्र नहीं है। चलो दाव के बारे में बात करते हैं। क्या किसी को इस सवाल का जवाब पता है? पर इसके सवाल को सुन के सभी लोग सोचते हैं कि लगता है ये यहाँ पे ट्रबल क्रिएट करने के लिए आए, इसी वजह से सब लोग यहाँ से इसे निकालने की सोच रहे होते हैं। पर वहीं पे यह शशि सोच रहा होता है कि आज मैं हेवनली डेमोनिक सेक्ट को सभी के सामने बदनाम कर दूंगा। वही Empress सोच रही होती है कि अगर आपको दाव के बारे में थोड़ा सा भी पता चल गया तो आप बिना कल्टीवेटिंग के यहाँ पे ब्रेक थ्रू कर सकते हो। लगता है शैडो डेमोनिक सेक्ट पूरी तरह प्रिपेयर हो गया है आज। पर सभी एल्डर्स यहाँ पे कहते हैं क्या तुम यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए आओ, ये भी कोई सवाल होता है, इसे यहाँ से धक्के मार के निकाल दो। उतने में यहाँ पे Ning Tian कहता है कि डेमोनिक सेक्ट की सारी लड़कियां इसे पसंद करती है, पर इसे देख के तो लग रहा है कि एक औरत ने मर्द के कपड़े डाल लिए है। यहाँ पे यंग शशि सोचता है कि लगता है यही फैमिली हेड है, इसे तो मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। शशि फिर इन सबको कहता है क्या पूरे हेवनली डेमोनिक सेक्ट के पास मेरे सवाल का जवाब नहीं है क्या? पर Ning Tian कहता है कि सीसी तुम्हारा सवाल एकदम सिंपल है और डाओ कॉन्फ्रेंस में पूछने लायक तो ये बिल्कुल भी नहीं है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं शशि को, जो कि सोच रहा होता है उसे देखने से तो वो काफी ज्यादा काम लग रहा है, क्या उसे सचमुच मेरे सवाल का जवाब पता है? ये इम्पॉसिबल है, इस सवाल को मैं काफी समय से तैयार कर रहा हूँ। आखिरकार ये स्टूपिड सा फैमिली हेड इस जो कि स्पिरिचुअल रेल्म में है, उसे इस सवाल का जवाब कैसे पता हो सकता है? वही एल्डर यहाँ पे Ning Tian से पूछ रहे होते कि फैमिली हेड क्या आपको सचमुच इस सवाल का जवाब पता है? पर Ning Tian कहता है कि दाव क्या होता है, आखिरकार इतने सिंपल से सवाल को इतना डिफिकल्ट क्यों बनाया जा रहा है? तुम बस देखो मैं इस सवाल का कैसा जवाब देता हूँ। ये भी स्टेज की यहाँ पे आ जाता है, जिसे देख के यहाँ पे सभी लोग शॉक हो जाते हैं और सभी लोग इसके लिए चीयर कर रहे होते हैं। पर शशि से कहता है कि तुम काफी यंग और तुम्हारा लेवल भी काफी कम है, क्या डेमोनिक हेवनली सेक्ट सचमुच अपने आप को बदनाम करना चाहता है तुम्हें यहाँ पे इस सवाल का जवाब देने के लिए? पर Ning Tian कहता है कि कुछ चीजें उम्र के हिसाब से नहीं की जाती। तभी यहाँ पे लिन आओ कहता है कि इस सवाल को सिंपल सवाल कहना सचमुच ये काफी बड़ी स्टुपिडिटी है, वो सचमुच नॉनसेंस जैसी बातें कर रहा है। पर Ning Tian इसे कहता है कि सीसी गौर से देखो, मैं तुम्हें बताने वाला हूँ कि डाओ क्या होता है। डाओ फॉर्मलेस होता है, साउंडलेस और सेंटलेस भी, जिसकी कोई भी बाउंड्रीज नहीं होती। दाओ ने ही हेवन और अर्थ को बनाया है और दाओ से ही ये दुनिया चलती है। इसका ये जवाब सुन के सभी लोग इसकी यहाँ पे तारीफ करने लग जाते हैं और साथ ही साथ याओची भी इस पे काफी ज्यादा इंप्रेस हो जाती है। पर शशि से कहता है कि तुम्हें क्या लगता है तुम बेकार सी चीजों को बोल के यहाँ से चले जाओगे जो कि दूसरों को समझ नहीं आती। ये कहता है कि लगता है तुम्हें कुछ भी नहीं आता सिर्फ बोलने के अलावा। अनएजुकेटेड भी होना काफी बुरी बात है, इसी वजह से मैं तुम्हें फिर से समझा रहा हूँ, पर ध्यान से सुनना, मैं तुम्हें दोबारा से ये लेसन नहीं देने वाला। दाओ के अंदर करीब तीन हजार पैस होते हैं जिनके खुद की अंडरस्टैंडिंग होती है। एग्जाम्पल के तौर पे तुम स्वॉर्ड दाओ को ले सकते हो। अगर तुम स्वॉर्डमैनशिप को चुनते हो तो तुम स्वॉर्ड इंस्टेंट को लर्न करते हो, जिससे तुम स्वॉर्ड्स को चलाना सीखते हो। अगर एक पर्सन स्वॉर्डमैनशिप को प्रैक्टिस करते जाए तो एक समय के बाद वो उसे समझ जाएगा और उसे हम स्वॉर्ड दाओ कहते हैं।
और मेरे हिसाब से अब तुम्हें पता चल गया होगा कि दाव क्या होता है। मैं तुम्हें एक एक करके तो एक्सप्लेन नहीं कर सकता। यहाँ पे फिर सभी स्टूडेंट कहते हैं कि इसका मतलब फैमिली हेड ये कहना चाहते हैं कि करीब तीन हज़ार पैथ है दाव के अंदर और हर एक पैथ की खुद की एक यूनिकनेस है। निंग टैंग फिर से कहता है कि दाव सिंपली वो एक पैथ है जिसे तुम तीन हज़ार पैथ में से चुनते हो, जब तुम सक्सीड हो जाते हो कल्टीवेटिंग में। पर दाव ऑलरेडी तुम्हारे हार्ट में है, वरना तुम आखिरकार कल्टीवेशन में ही कैसे सक्सीड कर पाते। और इसका ये जवाब सुन के सभी लोग इसकी तारीफ़ करने लग जाते हैं। पर यहाँ पे शशि कहता है कि ये इम्पॉसिबल है, ऐसा नहीं हो सकता। अगर आपको कल्टीवेट करना है तो आपको दाव को समझ में आना चाहिए। पर तुम ये कह रहे हो कि दाव तो हमारे हार्ट के अंदर ऑलरेडी है, अगर ये इतना ही सिंपल होता तो अब तक मैं ब्रेक थ्रू कर जाता, आखिरकार मैं ब्रेक थ्रू क्यों नहीं कर पा रहा हूँ? या फिर यहाँ पे काफ़ी कंफ्यूज हो जाता है। निंगटंग समझ जाता है कि वो ये एडमिट नहीं कर रहा, पर उसकी हरकतों को देख के वो समझ जाता है कि उसने हार एडमिट कर लिया है। यहाँ पे फिर इन सबको शॉक करने की वजह से इसे यहाँ पे एक बोनस स्किल कार्ड मिला होता है, जो कि ग्रेट एम्प्रेस स्ट्राइक होता है, जिसे ये बाद के लिए बचा लेता है जब ये अपने से ताकतवर विरोधी से लड़ेगा। शशि फिर यहाँ पे अपनी हार मान लेता है और यहाँ से जाने लग जाता है, पर जाने से पहले वो इसे कहता है कि मैं यहाँ पे फेल हो गया, अब सेक्ट लीडर को ही अपना मूव करना पड़ेगा। पर क्या हुआ जो तुमने मेरे सवाल का जवाब दे दिया? जब मैं अपने सेक्ट के वहाँ पे लौट जाऊँगा तो तुम्हें काफ़ी बड़े प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा। यहाँ पे फिर लिंग याओ आ जाता है, जो कि कहता है कि मैं स्वर्ण दाव के बारे में आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ। ये कहता है कि हाँ ज़रूर, पर इसे देख के निंग टैंग सोच रहा होता है कि एकदम बढ़िया मौका है, जो मार्शल आर्ट स्किल यहाँ पे सिस्टम ने इसे दी है उसे यहाँ पे इस्तेमाल करने का। लिंग यहाँ फिर से कहता है कि ये शैडो स्वॉर्ड है, जो कि एक ट्रेजर ग्रेड वेपन है। ये फिर इसे दिखाता है कि इसकी स्वॉर्ड कितनी ज़्यादा पावरफुल है, जो देख के सभी लोग काफ़ी हैरान हो जाते हैं। दरअसल वेपन यहाँ पे पाँच ग्रेड में डिवाइडेड है, magic weapon, spiritual weapon, immortal और आर्टिफैक्ट। वैसे तो आर्टिफैक्ट से भी काफ़ी ताकतवर वेपन्स है, पर उसे अब तक किसी ने देखा नहीं है। और निंग टैंग इस बात का फ़ायदा उठाने का फैसला करता है। लिंग याओ फिर से कहता है कि फैमिली हेड, आपके पास कोई स्वॉर्ड नहीं है क्या? अगर आपके पास स्वॉर्ड नहीं है तो आखिरकार हम स्वॉर्ड दाव को कैसे डिस्कस करेंगे? ये कहता है कि मेरे पास एक भी नहीं है। तो सभी लोग यहाँ पे इसे अपनी स्वॉर्ड देने लग जाते हैं। पर यह कहता है कि वैसे तो मेरे पास स्वॉर्ड नहीं है, पर वो फ़िज़िकल फॉर्म में नहीं है, मेरे पास एक अलग ही फॉर्म में स्वॉर्ड है। और निंग टैंग यहाँ पे ऑरा को स्वॉर्ड में कन्वर्ट करने लग जाता है, जो देख के लिंग याओ हैरान हो जाता है। दरअसल ये स्वॉर्डमैनशिप की एकदम कंप्लीट परफेक्शन पे पहुँच चुका होता है, जो देख के लिंग याओ भी काफ़ी हैरान होता है। निंग टैंग इसका नाम स्वॉर्ड इंस्टेंट ड्रैगन बताता है, जिसे देख के ये लोग काफ़ी हैरान हो चुके होते हैं। पर कुछ ही देर में निंग टैंग यहाँ पे स्वॉर्ड को गायब कर देता है और कहता है कि मुझे माफ़ करना, मेरा हाथ फिसल गया, अगर मैं स्वॉर्ड इंस्टेंट को थोड़ा और सीख लेता तो शायद यहाँ पे मैं इसे मास्टर कर पाता, लगता है मुझे और प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। पर लिनाओ से कहता है कि फैमिली हेड, आपने स्वॉर्ड इंस्टेंट को मास्टर कर रखा है, मैं आपके लेवल का बिल्कुल भी नहीं हूँ, मैं आपसे नहीं लड़ सकता, इस वजह से मैं सरेंडर करता हूँ। और लिनाओ वापस चले जाता है। इसके बाद याउची की बारी आती है और निंग टैंग याउची को बुला लेता है, पर इससे पहले वो यहाँ पे आती कोई इसके ऊपर हमला कर देता है और इसके जो ऑरा है वो सप्रेस हो जाता है। और ये सोचता है कि हमला इसके ऊपर किसने किया है, पर जल्दी इसे एहसास हो जाता है ये इमॉर्टल एम्परर रेल्म के कल्टीवेटर का काम है। तो ये सोचता है कि कहीं इसके ऊपर एम्प्रेस ने तो हमला नहीं किया।
और यहाँ से जो कहानी वो टू भी कंटिन्यू जाती है। अगर आप इसी कहानी को देखना चाहते हो गाइस तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और comment करना मत भूलना, और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि ये थोड़ी रीच गेन कर सके और मैं थोड़ा पैसा कमा सकूं। मुझे पता है मैं एक्सप्लेनिंग में उतना बढ़िया नहीं हूँ, पर मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ ताकि मैं आपको बेहतर स्टोरी और अच्छे से इस चीज को ट्रांसलेट करके दे सकूं। तो आपको कहानी कैसी लगी कैसी नहीं प्लीज comment में बता देना। और सिर्फ जाते इतना कहूंगा, thanks for watching, next video मिलता है, होपफुली आप सब बढ़िया होंगे। Thanks for watching guys.